तो आपको जिसे के बताए कि जो गवयर्ली का टेस्टनेट पे इथेरियम है आपको एक जो तरीका है कि आप इसको फॉसेट से मगा सकते हो बट यूजली जो फॉसेट से आते हैं वह बहुत ही कम ETH आते हैं और कभी-कभी तो एक दिन में एक ही बार मगा सकते हो तो आपके प exchange करना पड़ता है testnet Ethereum के लिए right so मैं आपको दिखाता हूँ कैसे तो फिलाल Ethereum on Arbitrum है तो मेरे पास 0.001 अगर मैं Ethereum exchange करता हूँ तो मेरे को 8 Ethereum आ रहा है but इसको मैं 001 ETH actual मैं pay कर रहा हूँ और जबकि जो Ethereum में को मिल रहा है वो नकली है testnet पे तो आप देख चेकते हूँ कि आपको testnet ETH actually खड़ीद रहा हूँ जिससी कोई value नहीं है सिर्फ इसको मैं testnet के transactions के लिए कर रहा हूँ right but एक reason यह भी है कि यह testnet bridge है जो layer 0 पर बना हुआ है तो यहाँ पर आपको layer 0 के token airdrop में यहाँ पर फाइदा मिल सकता है future में तो मैं इसको यहाँ पर transfer करता हूँ make sure करना कि यहाँ पर arbitrum पर network है अगर आप ethereum जो optimism है तो make sure यहाँ पर optimism का select करना right now click on transfer confirm in your wallet आएगा अच्छा transferring आया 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 ओके तो यह कई बार fail हो रहा था लेकिन देखो भी आ रहा है यहाँ पर तो यहाँ पर total 0.001 पर करना हूँ मैं submitting transactions transactions submitted view one explorer ओके hopefully eight ethereum testnet ethereum में आने चाहिए बड़ जिससे मैंने बताया कि इसका एक reason और भी है जो testnet bridge है यह layer 0 पर बना हुआ है तो अगर आप यह bridge यूज करते हो तो हो सकता आपको layer 0 के tokens में भी layer 0 का भी जो airdrop है वो भी काफी बड़ा है और राइट जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर में पास already 8.30 ethereum आ चुका है यह goeli testnet पर token है 8.30 eth और अगीन 8.30 eth है इसको मैं future में जो testnet है उसको try करने के लिए भी मैं इसको use कर सकता हूं तो I do recommend कि यहाँ पर कुछ आप एक transaction कर लोगे तो एक ही बार करना है कर लोगे तो अच्छी बात है जो layer 0 के token airdrop में आपको मज़द मिल सकता है बागी let me know in the comment box below if you already have something like that and I'll see you in the next video take care